इस दौरान जो अनुभव आये हैं, उसकी समिक्षा, उन पर चर्चा हमें आगे के लिए बहुत उप्योगी हो सकती हैं। आज की इस चर्चा में मुझे भी आपसे काफी कुछ जानने का अवसर मिलेगा, ग्राउंड रियालिटी क्या है उसको समझने का अवसर मिलेगा, आज की चर्चा के निकले पॉइंट्स आपके सुझाव देश को आगे की रणलिक्ति बनाने में अवश्च्य मदद करेंगी। साथ यो किसी भी संकट से निपटने के लिए ताइमिंग का बहुत महत्व होता है। के खिलाब लड़ाई का अध्यान होगा, तो ये दोर इसलिए भी याद किया जाएगा कि कैसे इस दोरान हमने साथ मिलकर के काम किया, कोपरेटिव फर्डरिलिजम का सर्वोत्तम उधारन प्रस्तुत किया, सात्यों जब करोना दुनिया के अनेग देशों में चर्चा का वि इशर भी नहीं बना था, तब भारत ने इस से निपटने के लिए तैयारियां शुरू कर दी थी, फैसले लेने शुरू कर दिया थे, हमने एक एक भारतिये की जिन्दगी को बचाने के लिए दिन रात मेहनत की है, बीते हप्तों में हजारों की संख्या में हमारे भारतिये भाई भेन विदेश से अपने वतन वापिस लोटे हैं, बीते हप्तों में, लाखों की संख्या में प्रवासी स्रमीक अपने अपने गाउं पहुँचे हैं, रेल, रोड, एर, सी, सारे मार्ग करीब करीब अब खुल चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद हमारी इतनी जनसंख्या होने के बावजूद भारत में कोरोना, संक्रमान, उस जैसा विनाश्कारी प्रभाव नहीं दिखा पाया, जो दुनिया के और देशों में कोरोना ने आफ़त पैदा की हैं, दुनिया के बड़े-बड़े एक्सपर्ट्स, हेल्थ के जानकार, लोगडाउन और भारत के लोगों द्वारा दिखाये गए अनुसाचन की, आज भारी चर्चा हो रही है, आज भारत में रिकवरी रेट पचांस पतितत से उपर चला गया है, आज भारत दुनिया के उन देशों में अग्रणी है, जहां कोरोना संक्रमीत मरीजों का जीवन बच रहा है, कोरोना से किसी की भी मृत्यू दुखद है, हमारे लिए किसी एक भारतिय की भी मृत्यू असहज करने देने वाली है, लेकिन ये भी सच है कि आज भारत दुनिया के उन देशों में हैं, जहां कोरोना की वज़े से सबसे कम रुत्यू हो रही हैं, अब अनेक राज्यों के अनुभव, आज आत्मविश्वास जगाते हैं, कि भारत कोरोना के इस संकट में अपने नुक्सान को सिमित करते हुए आगे बढ़ सकता है, अपनी अर्थववस्ता को तेजी से सम्हाल सकता है, साथियों बीत्वे दो हपते के अनलॉक वन ने हमें एक बड़ा सबग ये भी दिया है, कि अगर हम नियमों का पारण करते रहें, सारे दिशान दिर्दोशों को मानते रहें, तो कुरोना संकट से भारत को कम से कम नुक्षान होगा, इसलिए मास्क या फेस कवर उस पर बहुत ज़्यादा जोड़ देना अनिवारिया है, आवशक है, बीना मास्क या फेस कवर के गर से बाहर निकलने की अभी कलपना करना भी सही नहीं है, ये जितना खुद उस व्यक्ति के लिए खतरनाख है, उतना ही उसके आसपास के लोगों के लिए भी, इसलिए दोगज की दुरी का हमारा मंत्र हो, दिन में कई बार 20-20 सेकंड के लिए साबुन से हाथ दोनी की बात हो, सेनिटाइजर का इस्तेमाल हो, ये सभी बहुत गंबीर तासे किये जाने चाहिए, खुद की सुरक्षा के लिए, परिवार की सुरक्षा के लिए, विशेशकर, गर के बच्चों और बुजर्गों की सुरक्षा के लिए, ये बहुत जरूरी है, अब तक लगभग साहरे ओफिसेश खुल चुके हैं, प्राइवेट सेक्टर में भी लोग ओफिस जाने लगे हैं, बाजारों में सडकों पर बीड बढ़ने लगी है, तो इस साहरे उपाय ही कोरोना को तेजी से फैलने से रोकने में मददगार होंगे, थोड़ी सी भी लापरवाई, थोड़ी सी भी डिलाई, अनुशासन में कमी, कोरोना के खिलाप हम सभी की लड़ाई को कमजोर करेगा, और इतने दिनों की जो तपस्या है, उस पर पानी फिर जाएगा, हमें इस बात का हमेशा ध्यान रखना है, कि हम कोरोना को जितना रोग पाएंगे, उसका बढ़ना जितना रोग पाएंगे, उतना ही हमारी अर्थेववस्ता खुलेगी, हमारे दप्तर खुलेंगे, मार्केट खुलेंगे, ट्रांस्पोर्ट के साधन खुलेंगे, और उतने ही रोजगार के नए अवसर भी बनेंगे, साथियों, आने वाले दिनों में, अलग अलग राज्यों में, एकनोमिक एक्टिविटी का, जिस तरफ विस्तार होगा, उससे मिले अनुभव, दूसरे राज्यों को भी बहुत लाब पहुँचाएंगे, बीते कुछ हफ्तों के प्रयासों से, हमारी अर्थेववस्ता में, ग्रीन सूट्स दिखने लगे हैं, पावर कंजम्शन जो पहले गड़ता जा रहा था, वो अब बढ़ना शुरू हुआ है, इस साल माई में फर्टिलाइजर की सेल, बीते साल माई की अपेक्षा दो गुनी हुई है, इस बार खरीब की बुगाई, बीते साल की अपेक्षा करीब 12-13 परसेंट जादा हुई है, टू विलर्स का प्रोडक्षन लॉगडाउन से पहले के स्तर का करीब करीब 70 प्रतिशक तक पहुच चुका है, रिटेल में डिजिटल पेमेंट भी लॉगडाउन से पहले के स्तिती में पहुच चुका है, इतना ही नहीं, मई में टॉल करेक्षन में बढ़ोत्री होना एकोनोमिक एक्टिविटी में बृद्धी को दिखाता है, लगातार तीन महिने तक एक्षपोर्ट में कमी के बात जूर में एक्षपोर्ट फिर से बाउंस बैक करके पिछले साल के प्री कोविर पिरियड में पहुच गया है, यह तमाम संकेत है जो हमें प्रोट्साहित कर रहे हैं आगे बढ़ने के लिए प्रेरित कर रहे हैं। साथियों आप पैसे अधिकतर राज्यों में एग्रिकल्चर, होटिकल्चर, फिशरीज और MSME का हिस्सा बहुत बड़ा है। आत्मन निर्भर भारत अभ्यान के तहट बीते कुछ दिनों से इन तमाम सेक्टर्स के लिए अनेक प्रावधान किये गए हैं। MSME को सपोर्ट करने के लिए अनेक फैसले हाल में लिये गए हैं। समय बद्ध तरीके से MSME को बैंक से क्रेडित दिलाने का प्रयास हो रहा है। सो करोड रुपिय तक के टर्न ओवर वाले उद्ध योगों को 20% अतिरिक क्रेडित के आटोमेटिक इंक्रीज का लाब दिया गया है। अगर हम बैंकर्स कमिटीज के माध्यम से ये सुनिश्चित करेंगे कि उद्ध योगों को तेजी से क्रेडित मिले तो वो जल्द से जल काम शुरू कर पाएंगे। लोगों को रोजगार दे पाएंगे। सात्यों हमारे यहाँ जो smaller factors हैं उन्हें guidance की hand holding की बड़ी ज़रूरत है। मुझे पता है आपके नेत्रूतों में इस दिशा में काफी काम हो रहा है। ट्रेड और इंडस्री अपनी पुरानी रफ्तार पकड़ सकें इसके लिए value change पर भी हमें मिलकर काम करना होगा। राज्यों में जहां कहीं पी specific economic activity points हैं वहाँ 2400 घंटे काम हो, सामानों की loading, unloading तेजी से हो, एक सहर से दूसरे सहर तक सामान जाने में स्थानी स्तर पर किसी तरह की दिक्कप न हो, तो economic activity और तेजी से बढ़ेगी। साथ्यों किसान के उत्पात की marketing के खेतर में, हाल में जो reforms किये गए हैं, उससे भी किसानों को बहुत लाब होगा। इससे किसानों को अपनी उपज बेचने के लिए नए विकल्प उपलब्द होंगे। उनकी आय बढ़ेगी और खराब मौसम के कारण, storage के अभाव के कारण, उनको जो नुक्सान होता था, उसे भी हम कम पर कर पाएंगे। जब किसान की आय बढ़ेगी, तो मनिश्चित रुप से दिमान भी बढ़ेगी और राज की अर्तिववस्ता की गती भी बढ़ेगी। विशेशत तोर पर, नौर्थीश और हमारे आदिवासी इलाकों में, फार्मिंग और होटी कल्चर इसके लिए अनेक अवसर बनने वाले हैं। और गनिक प्रोडक्स हो, बांबू प्रोडक्स हो, दूसरे ट्राइबल प्रोडक्स हो, उनके लिए नए मार्केट का अदवार खुलने वाला है। लोकल प्रोडक्स के लिए जिस क्लस्टर बेज रनदीती की गोशना की गई हैं, उसका भी लाख हर राज्य को होगा। इसके लिए जरूरी है कि हम हर ब्लॉक, हर जीले में ऐसे प्रोडक्स की पहचान करें। जिनकी प्रोसेसिंग या मार्केटिंग करके एक बहतर प्रोडक्स हम देश और दुनिया के बाइजार में उतार सकते हैं। साथिवब बीते दिनों आत्मा निर्भर्थ भारत अभियान के तहट जितनी भी गोचनाय की गई हैं, वो एक निश्चित समय सिमा के भीतर जमीन पर उत्रे, इसके लिए हमें एक जूट होकर काम करना है। इस प्रिष्ट भूमी में कोरोना से लड़ाई और एकनोमिक एक्टिविटी से जुड़े आपके जो सुजाव हैं, जो तयारिया हैं, वो जानने के लिए मैं बहुत उत्सुक हूँ और मुझे पका विश्वास हैं कि अनुभव के आधार पर आपकी जो बाते आएगी, वो आने वाले रणदिती बनाने में बहुत काम आएगी, मैं ग्रमंत्री जी से आगर करता हूँ कि वे आगे की चर्चा का संचालन करें